यार हम सभी लोगों की ठिंकिंग ये होती है कि अगर हम 20,000 से ज़्यादा पैसे किसी स्मार्टफोन पर खर्च कर रहे हैं तो फिर हमें एक ऐसा स्मार्टफोन मिल जाए जो सबसे बेस्ट हो यानि कि प्रोसेसर भी बिल्कुल तगड़े वाला हो DSLR जैसा कैमरा हो और डिस्पले भी एकदम हाई क्वालिटी की हो तो अगर आपको भी बिल्कुल एक ऐसा ही फोन चाहिए जिसमें सभी स्पैक्स बिल्कुल टोक नोच हो तो इसके लिए आपको अपने बजट को मजबूत करना पड़ेगा तो गैस आज मैं आपको बताऊंगा Top 5 Most Powerful Smartphone Under 30,000 के बारे में ये जो 30,000 का बजट होता है इसमें हमें कुछ-कुछ फोन्स Flexip Level की फील देते हैं और आपको भी Flexip Level की फील आएगी जब आपके 30,000 रुपे एक अच्छे स्मार्टफोन पर लग जाएंगे तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को सुरू करते हैं देखिए यार सभी स्मार्टफोन अलग-अलग लोगों के लिए बने हैं कोई फोन लुक एंड डिजाइन के मामले में अच्छा है तो किसी फोन की बैटरे और चार्जिंग अच्छी है तो किसी फोन का कैमरा अच्छा है ऐसे ही आज वाले स्मार्टफोन भी डिफरेंट डिफरेंट ओडियन्स को टार्गेट करते हैं इसलिए मैंने इन सभी फोन की रैंकिंग नहीं की है तो चलिए गाइस अब बात करते हैं स्मार्टफोन की और सबसे पहले बात करते हैं एक प्यारे से नियू एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन की और ये वाला फोन इसपेसली उन यूजर्स को टारगेट करता है जिनको डिजाइन और सेल्फी के लिए एक सबसे अच्छा स्मार्टफोन लेना है 30,000 के बजट में तब आप वीवो के न मान ये दोस्तों फिलाल के टाइम पर 30,000 के प्राइस में डिजाइन और सेल्फी कैमरा इसकी टक्तर पर आपको किसी भी स्मार्टफोन के अंदर नहीं मिलेगा अब फटा फट से बात करते हैं इसी स्मार्टफोन के स्पैक्स की 6.44 इंच की Full HD Plus वाली Super AMOLED डिस्पले है 90Hz का रीफ्रेस रेट है डिस्पले क्वालिटी तो बेस्ट है पर डूल कैमरे की वज़े से देखने में थोड़ी आउटडेटिड लगती है मतलब सामने से देखने पर डिस्पले ट्रेंड को फोलो नहीं करती पर इस बड़ी सी नोच के पिछे काफी कमाल का फीचर लगा है चल इस यूजर को कमबाइंड एक्सपिरियंस प्रोवाइड कराती है मतलब की डिस्पले कैमरा बैटरी डिजाइन सभी चीज़े आपको बिल्कुल अच्छी मिल जाएंगी और गैस इंट्रेस्टिंग बात यह है कि यह इंडिया का पहला कलर चेंजिंग स्मार्टफोन है सिक् बैक में 64 प्लस 8 प्लस 2 मेगा पिक्सल का ट्रीपल कैमरा लगा है और फ्रेंट में आपको 50 प्लस 8 मेगा पिक्सल का डूल फ्रेंट सेल्फी कैमरा मिलेगा और यह पहला स्मार्टफोन है जो 50 मेगा पिक्सल के फ्रेंट सेल्फी कैमरे के साथ आता है और इसके फ्रेंट में इसकी पावर की 4200 mh की बैटरी है और 44 वोट का चारजर आपको इंदा बोक्स मिल जाएगा और इसके 8 GB की रैम और 118 GB के स्टोरेज के लिए आपको 39,990 रुपेद देने पड़ेंगे और 12 GB की बड़ी रैम और 256 GB के बड़े स्टोरेज के लिए आपको कार्ड वगर अपलाई तो अगर आप गेमर हो और आपको एक ट्रिगर वाला गेमिंग फोन लेना है देन आप लोग पोको F3 GT की तरफ जा सकते हो ये गेमिंग फोन तो है ही पर 30,000 के बजट में इस फोन के अंदर आपको 256 GB का बड़ा स्टोरेज भी मिल जाता है जो इस डिवाइस को और भी ज़ा तो भई डिस्पले तो इसी स्मार्टफोन की काफी जबरदस्त है गेमिंग के लिए भी डिस्पले काफी स्मूथ परफॉर्म करेगी और क्वालिटी भी इसकी डिस्पले की काफी अच्छी है चलिए अब बात करते हैं परफॉमेंस की तो डायमेंसीटी 1200 का चिपसेट लग और इसमें आपको युफस 3.1 का स्टोरेज टाइप मिलेगा और इसमें अलग से गेमिंग ट्रीगर भी लगे हैं और इस स्मार्टफोन में आपको स्टूरियो स्पीकर भी मिल जाएंगे क्यानि की फीचर्स तो इसमें आपको काफी कमाल के मिल जाते हैं चलिए अब बात कर प्लस एट प्लस टू मिगा पिक्सल का ट्रीपल कैमरा लगा है और फ्रेंट में आपको 16 मिगा पिक्सल की सेलफी मिलेगी भाई कैमरा इसी स्मार्टफोन का ठीक ठाक है ज्यादर सुप्रीम लेवल की क्वालिटी तो नहीं है कि एकदम से DSLR जैसी क्वालिटी मिलेगी एक नोर्मल सा कैमरा इसी स्मार्टफोन के अंदर लगा है 5065MH की बैटरी है और 67W का चार्जर आपको इंदा बोक्स मिल जाएगा और इसके 8GB की RAM और 256GB के बड़े स्ट्रोज के लिए आपको 31,000 रुपे देने पड़ेंगे बट अगर आप लोगों के पास कार्ड है तब आप लोग इसी स्मार्टफोन को 39,000 की किमत में आसानी से ख्रीद पाओगे अब आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको गेमिंग फोन तो लेना है पर उसमें Snapdragon का chipset होना चाहिए देन अगर आपकी ये डिमांड है तो आप लोगों के लिए मेरे पास एक बहुती अच्छ refresh rate है भाई display quality तो अच्छी है और smoothness भी जबरदस्त है चलिए अब बात करते हैं performance की तो इसमें लगा है snapdragon 870 का chipset ये phone सिर्फ एक या दो 5G band को support करता है बट performance यहाँ पर आपको काफी जबरदस्त मिल जाएगी किसी भी high graphics वाले game को इसी smartphone से आप बड़ी आसानी से खेल पाओ smartphone है जिससे performance wise यह smartphone और भी ज़्यादा powerful बन जाता है security के लिए इसमें आपको in display मिलेगा और 4400 mh की बैटरी है और 66 watt का charger आपको in the box मिल जाएगा अब बात करते हैं camera की 48 megapixel का triple camera लगा है और front में आपको 16 megapixel की selfie मिलेगी camera इसी smartphone का काफी अच्छा है low light as well as daylight दोनों के अंदर GT से अच्छा perform करता है अब बात करते हैं इसके RAM storage की कि क्या कुछ आपको इसके लिए pay करना पड़ेगा इसके 828 के लिए आपको 39,990 रुपे देने पड़ेंगे बट अगर आप लोग इसी smartphone के top variant को purchase करते हो तो इसमें आप 3GB की RAM तक extend कर पाओगे चले दोस्तों अब ये time है फट जाता है तो भाई ये बात तो सही है कि OnePlus Nord 2 की काफी unit blast हो चुकी है जिस वज़े से लोगों का trust OnePlus पर थोड़ा कम हो गया है पर अगर आपको अब भी OnePlus पर भरोसा है देन अफकोर्स यार आप लोग purchase कर सकते हो OnePlus Nord 2 को इसमें 6.4 इंच की AMOLED डिस्पले है 90Hz का refresh rate है Dimensity 1200 का chipset और 50MP का triple camera इसके back में लगा है और front में आपको 32MP की selfie मिल जाएगी भाई camera इसी smartphone का उतना अच्छा नहीं है जितनी लोगों को उम्मीद थी मतलब कि normal सा camera इसी smartphone के अंदर लगा है ज्यादा high quality की camera performance नहीं मिलेगी इसके 828 के लिए आपको पूरे 30,000 रुपे देने पड़ेंग चाहिए क्योंकि 30,000 रुपे एक बड़ी amount है तो अगर आप लोग इसी smartphone को purchase नहीं कर सकते और आपको ये smartphone purchase नहीं करना है तो मेरे पास आपके लिए एक option और है और इस option का नाम है dealme GT Neo 2 यार सच में ये smartphone OnePlus Nord 2 से कहीं गुना अच्छा है पर कमी ये है कि ये phone OnePlus की branding पर नहीं आता और ये सच भी है अगर ये smartphone OnePlus की branding पर आता तो इस smartphone का price लगबग 50-60,000 होता और ये आप लोगों को अच्छे से पता है क्योंकि OnePlus के price high रहते हैं अब बात करते हैं इस smartphone के specs की 6.2 इंच की Full HD Plus वाली AMOLED डिस्पले है 120Hz का fast refresh rate है और 600Hz का test sampling rate भाई डिस्पले तो इस smartphone की काफी अ यहाँ पर आपको काफी लाजवाब मिलेगी चलिए अब बात करते हैं बैटरी की तो इसमें 5000 mh की बैटरी लगी है और 65 वोट का charger आपको इंदा बोक्स मिल जाएगा बात करें कैमरा की तो back में 64 megapixel का triple camera है और front में आपको 16 megapixel की selfie मिलेगी गईज कैमरा इस smartphone का decent है मतलब की average परफॉर्म करता है अब बात करते हैं इसके RAM storage की तो इसके 818 के लिए आपको 32,000 रुपे देने पड़ेंगे बट अगर आप लोगों के पास card वगयरा है तब आप लोग इसी smartphone को 27,000 की किमत में खरीज सकते हो तो भाई ये थे 30,000 वाले 5 सबसे best smartphone जो आप लोगों को हर field के अच्छी performance का मज़ा देंगे अब decision आप लोगों का है आप लोग अपनी पसंद और budget के हिसाब से इन पांचों में से किसी भी एक smartphone को purchase कर सकते हो अगर मुझे इन पांचों में से कोई एक smartphone purchase करना होता तो यार मैं purchase करता Vivo V23 5G को क्योंकि मेरे लिए self your design काफी जादा माइने रखता है आप लोग किसी smartphone को purchase करोगे आप हमें कमेंट में जरूर बताएं तो चले दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं अगर आप लोगों का कोई doubt है तो वो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जूरू करें अब मिलते हैं गली धमाकेदार वीडियो में तब तके जैन्तवन्द्यमातर में